सर्दियों के मौसम में मकई की रोटी खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। ये न सिर्फ़ खाने में टेस्टी होता है, बल्कि हेल्दी भी। मकई में मौजूद फाइबर पाचन क्रिया को सही रखता है। ये हमारे शरीर को एनर्जी और गर्मी देता है और रोटी के कंपैरिजन जल्दी डाइजेस्ट होता है। मकई की रोटी तो आप सबने खाया ही होगा। आज मैं बनाऊँगी मकई के आटे की पूड़ी। जी हाँ, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और आलू गोभी या मटर आलू की सब्ज़ी के साथ खाने में लाजवाब लगता है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैंने लिया है आधा किलो मकई का आटा, जिसे मैंने छलनी से छान लिया है। और अब हम मकई के आटे को गूँथेंगे। गैस ऑन करके कढ़ाई रख दिया है और अब मैं इसमें डालूँगी आधा लीटर पानी। आधा किलो मकई के आटे के लिए मैंने आधा लीटर पानी लिया है। अगर मैं एक किलो मकई का आटा लेती तो मैं एक लीटर पानी लेती। पानी में उबाल आ गया है और अब हम मकई के आटे को इसमें डाल देंगे और इसके तुरंत बाद हम गैस को बंद कर देंगे। और फिर हम एक कलछन की हेल्प से जितना हो सके मकई के आटे को पानी में मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए और उसके बाद हम इसे परात में निकाल कर गूँथ लेंगे। मकई के आटे को मैंने परात में निकाल लिया है। अभी भी ये गर्म है और इसमें से भाप निकल रहा है। ये इतना गर्म नहीं होना चाहिए कि आपका हाथ जल जाए। अगर ये ज़्यादा गर्म है तो इसे थोड़ा ठंडा कर ले और उसके बाद गूँथे। इसे हम हथेली से दबा दबा के अच्छी तरीके से पाँच से दस मिनट के लिए सख्त गूँथ लेंगे। यहाँ पर मुझे एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर आप सही रेशियो से मकई के आटे को गूँथेंगे, जैसा कि मैंने बताया, आधा किलो मकई के आटे के लिए आधा लीटर पानी, तो आपको एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, हमने इसे सख्त गूँथ लिया है और अब हम पूड़ी बनाएँगे। मकई के आटे को मैंने सख्त गूँथ लिया है और अब मैं इसमें से मीडियम साइज़ के बॉल निकाल लूँगी और हाथों में रोल करके फ्लैट कर लूँगी। और अब हम एक बॉल लेंगे और उस पर थोड़ा सा सूखा गेहूँ का आटा लगाएँगे और इसे बेल लेंगे। मकई के आटे से हम कुछ भी बनाएँ, रोटी या पूड़ी, तो साइड से ये फटने लगता है, तो हम इसे हाथ से सेट कर लेंगे और इसी तरीके से हम बाकी बॉल को भी बेल लेंगे।
और अब हम पूड़ियों को तलेंगे। तेल को मैंने गरम कर लिया है। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रहेगा। एक एक करके पूड़ी को तेल में डालेंगे। एक साथ ज़्यादा पूड़ी न डालें और दोनों तरफ गोल्डन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। देखिए हमारी पूड़ी कितनी शानदार तरीके से फूल रही है और इसी तरीके से हम सारी पूड़ियों को तल लेंगे। देखिए हमारी पूड़ी कितनी क्रिस्पी और कितनी बढ़िया बनी है। Makai ki puri बनकर तैयार है। आलू गोभी या मटर आलू की सब्ज़ी के साथ खाने में ये बहुत अच्छा लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपने इसे एक बार बनाकर खा लिया तो आप इसे बार बार बनाकर खाना चाहेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.